मुअज़्ज़ज़ सामईन आदाब। ज़ेर समात किताब का उन्वान है Mitti Kay Sanam. ये एक सवानही नावल है जिसे तहरीर किया है जनाब कृष्ण चंद्र ने। मैं हूँ सदाकार हुमैरा तहसीन। ये recording National Audio Library for the Blind की जानिब से पेश की जा रही है।
बाब पंजम, स्लो बाउलिंग से फास्ट बाउलिंग तक। यूँ गौर से देखा जाए तो मुझे लेखक बनाने की सारी ज़िम्मेदारी हमारे होम मिनिस्टर श्री गुलजारी लाल नंदा के खानदान पर आयद होती है। जिन दिनों मेरे वालिद पूंछ में थे, उन्हीं दिनों श्री गुलजारी लाल नंदा के वालिद बलाकी राम नंदा भी पूंछ में थे। विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल में पढ़ाते थे। क्या पढ़ाते थे, ये किसी को वसूख से मालूम नहीं, बस पढ़ाते थे, क्योंकि वो किसी मजमून में बंद नहीं थे। अंग्रेज़ी वो पढ़ाते थे, फारसी वो पढ़ाते थे, हिसाब वो पढ़ाते थे, जुग़राफिया वो पढ़ाते थे, तारीख वो पढ़ाते थे, साइंस और अरबी के सिवा हर मजमून वो पढ़ाते थे। अब उनकी उम्र और सर्विस दोनों पेंशन के लायक थी, मगर स्कूल के लिए वो इस कदर कार आमद साबित हो रहे थे कि उनको छुट्टी देने का ख्याल किसी को नहीं आता था। वैसे उनको आँखों से भी कम दिखाई देने लगा था, मगर सब मजमून और सब कोर्स उन्हें अजबर याद थे, इसलिए कम दिखाई देने का भी उन्हें गम नहीं था। बस अगर उन्हें कोई गम था और उनके दिल को अगर कोई तकलीफ़ थी तो यही कि उनका लड़का खराब निकल गया और गांधी जी के आश्रम में पहुँच गया। वो अक्सर मेरे वालिद से अपने बेटे गुलजारी लाल नंदा की शिकायत किया करते थे। पढ़ लिख के सब गोड़ दिया। मैंने कई बार गुलजारी लाल को समझाया, कहाँ मारा मारा फिरता है, यहाँ आ जाए तो राजा साहब से कहकर तहसीलदार लगवा दूँ, मगर इसे जेल जाने का चस्का लग गया है। इस पर मेरे पिताजी मेरी तरफ़ फिक्रमंद निगाहों से देखते हुए कहते, आजकल हवा ही कुछ ऐसी चली है। अब इस शैतान को देखो, इस छोटी सी उम्र में हर वक्त अखबार पढ़ता रहता है। अखबार पढ़ता है? लाला बलाकी राम नंदा ने वहशत से मेरी तरफ़ देखकर कहा, अखबार पढ़ता है? फिर बड़ी ज़ोर से सर हिलाकर बोले, गया काम से। मैं भी कहूँ, स्कूल में हर रोज नित नई शरारत किधर से घटता है? ये सब इसी अखबार का फितूर है। अब देखिए ना, लोग कहते हैं राजाओं का राज खत्म हो जाना चाहिए, अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से निकाल दो। ये सब बातें अखबार वालों की फैलाई हुई हैं, ये सब फसाद इन्हीं का खड़ा किया हुआ है। वो तो ये कहकर चले गए, मगर घर वालों ने मुझे अखबार पढ़ने से रोक दिया। कहाँ कहाँ और कैसे कैसे मैं अखबार रोज छुप कर पढ़ता था, अब ये कैसे बताऊँ। इस पर यह उफ्ताद पड़ी कि मास्टर बलाकी राम ने हर रोज पर्शियन की क्लास में मुझे पीटना शुरू कर दिया। क्लास में कोई भी शरारत करता मास्टर जी इल्ज़ाम मुझे देते, क्योंकि मैं अखबार पढ़ता हूँ।
लाख लाख समझाया कि साहब, अखबार में स्कूल के बच्चों की शरारतें दर्ज नहीं होती। एक दिन पढ़ के देख लीजिए, मगर नहीं, वो कब मानने वाले थे? रोज पीटते थे। मुसीबत ये थी कि रोज रोज का पीटना मुझे पसंद नहीं है। हालाँकि बहुत से लड़कों की खाल में खुजली होती रहती है और जब तक वो पिटे नहीं, उनकी खुजली नहीं जाती, मगर मुझे पिटाई से सख्त नफरत है और जिससे मुझे नफरत रही वो सारी ज़िंदगी मेरे पल्ले पड़ी रही। ऐसी मेरी किस्मत सदा से रही है। पांचवी जमात तक बड़ी मुश्किल से उर्दू पढ़ी, मगर रोज मार खाई। आखिर उर्दू छोड़कर छठी क्लास में संस्कृत ली। वो उर्दू से भी मुश्किल निकली और पंडित जी ने मार मार कर मेरी खाल में भूसा भर दिया, मगर संस्कृत किसी तरह ना भर सके। बास खालें इसी किस्म की होती हैं। पंडित जी की मार से आजिज आकर मैंने संस्कृत छोड़कर आठवीं क्लास में पर्शियन इख्तियार की। यहाँ मास्टर बलाकी राम ने पीटना शुरू किया, क्योंकि एक तो मुझे पर्शियन नहीं आती थी, दूसरे मैं अखबार पढ़ता था। अब समझ में नहीं आता था कि कौन सी जबान इख्तियार करूँ। उस जमाने में फ्रेंच स्कूल में नहीं पढ़ाई जाती थी, वरना पिटने का मज़ा बदलने के लिए उसे भी मैं पढ़ लेता। मुख्तलिफ़ जबानें सीखने के सिलसिले में जिस कदर पीटा गया हूँ, उसके बाद भी मैं लेखक कैसे बना बसाउकात खुद हैरत होती है मुझे। शायद लिखकर जबान से इंतकाम ले रहा हूँ। कुछ लोग बड़ी हैरत से पूछते हैं, साहब, आपकी जबान इस कदर सादा कैसे हुई? वो इसलिए हुई कि मैं मुश्किल जबान जानता ही नहीं सिरे से। तो जनाब, जब स्कूल में मास्टर बलाकी राम नंदा मुझे उधेड़ने लगे तो चूँकि मैं अब पर्शियन छोड़कर कोई दूसरी जबान इख्तियार नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने एक दिन मजबूर और परेशान होकर अपने पर्शियन के टीचर के खिलाफ एक मजमून लिख डाला। उन्वान था प्रोफेसर ब्लैकी। वो मजमून मैंने दिल्ली में छपने वाले हफ्तावार अखबार रियासत को भेज दी, जो उन दिनों रियासती निज़ाम की पिटाई में मसरूफ था और इसलिए हर रियासत में बड़ी दिलचस्पी से पढ़ा जाता था। मेरी बदकिस्मती देखिए कि वो मजमून चंद दिनों के बाद मिनोअन उस अखबार में छप गया। इस तंज आमेज खाके में मैंने प्रोफेसर ब्लैकी की आड़ में मास्टर बलाकी राम की शान में चंद गुस्ताखियाँ की थीं जो इस कदर पॉपुलर हुई कि राजा साहब से लेकर स्कूल के चपरासी तक ने उस मजमून को बार बार पढ़ा और सारे इलाके में उसका गुलगुला मच गया। नतीजा, फिर मेरी पिटाई हुई और ऐसी शानदार तरीके से हुई कि उसके बाद कई बरस तक मैंने लिखने की हिम्मत नहीं की। तो ये है शान नजूल कृष्ण चंद्र के कलम की। सोचता हूँ, श्री गुलजारी लाल नंदा के बाप के खिलाफ लिखने से तो मैं लेखक बन गया। अब अगर बेटे के खिलाफ भी लिखना शुरू कर दूँ तो जाने क्या से क्या बन जाऊँगा, मगर पिटाई से डर लगता है। स्कूल के जमाने में मेरा एक दोस्त था, अली मोहम्मद। वो सूबेदार मेजर जान मोहम्मद खां का बेटा था और तहसील पलंदरी से यहाँ राजधानी में पढ़ने के लिए आया था।
तहसील पलंदरी में ज़्यादातर सौदन कबीले के अफराद रहते थे। ये कबीला इंतहाई जंगजू, सरकश और इनफरादियत पसंद वाक़ हुआ था। बहैसियत मजमूई मैंने हुस्न की फरावानी जितनी इस कबीले के अफराद में देखी है, दुनिया के किसी और ख़ित्ते में नहीं देखी। तंदुरुस्त व तवाना, सेहतमंद सांचे में ढले हुए जिस्म, क्या मर्द, क्या औरतें, सभी हसीन और तंदुरुस्त, खुश शक्ल, दलेर और खुददार। पूंछ का यह इलाका डोगरों ने सबसे आखिर में फतह किया और अली मोहम्मद बड़े फख्र से बयान करता है कि जब तक राजा मोती सिंह ने ऐलान नहीं किया कि जो फौजी एक सौदन का सर काट कर लाएगा, उसे बीस रुपए इनाम में दिए जाएँगे, उससे पहले ये इलाका फतह नहीं हो सका। सौदन कबीले की शुरुआत क्या है, ये मैं ठीक से नहीं जानता। इतना जानता हूँ कि इस कबीले और इसी तरह की शक्ल सूरत वाले लोग रावलपिंडी और पोटोहार के इलाके ही में पाए जाते हैं, तकसीम हिंद से पहले। मगर वो सौदन सब हिंदू थे। अपने आप को जंगजू ब्राह्मणों यानी परसराम की नस्ल में से ख्याल करते थे, मगर पलंदरी के सौदन सब मुसलमान थे। अब उनका रावलपिंडी के सौदनों से कोई नाता रिश्ता नहीं है। हाँ जात का नाम अब तक वही है। पहली जंग अजीम में सबसे ज़्यादा भर्ती हिंदुस्तान में पूंछ के इलाके ने दी थी और पूंछ के इलाके में भी तहसील पलंदरी के सौदनों का नंबर सबसे अव्वल रहा था। हर घर ने एक या दो सिपाही दिए थे और जंग खत्म होने के बाद ये लोग हवालदार या सूबेदार या मेजर, बल्कि दो एक तो लेफ्टिनेंट तक हो के लौटे थे। इसलिए पहली जंग अजीम के बाद सौदनों का जाती और शख्सी वकार और भी मज़बूत हो चला था। अली मोहम्मद पढ़ाई के मैदान में कोरा था, लेकिन खेल के मैदान में सौदनों की तरह अपने जौहर दिखाता था। दौड़ने में अव्वल था, हॉकी की टीम का कप्तान था, फुटबॉल का भी आला खिलाड़ी था, क्रिकेट की ए टीम में आ गया था। खेल के मैदान में हर जगह उसका मुकाबला ठाकुर रणधीर सिंह और उसके चारों भाइयों से होता था। इन ठाकुरों को हम पाँच पांडु कहा करते थे। ये दूर पार के राजा जी के रिश्तेदार होते थे। सीधे साधे अखर डोगरे ठाकुर थे। लिखने पढ़ने में अली मोहम्मद से भी निकत थे और हर साल राजा जी की सिफारिश से पास किए जाते थे। आठवीं क्लास तक तो ऐसे ही पास किए जाते रहे। नवीं क्लास में मास्टर हरचरण दास ने ठाकुर बच्चों को पास करने से इनकार कर दिया। नतीजतन राजा साहब ने उसे 24 घंटे के अंदर रियासत से बाहर निकल जाने का हुक्म दिया। रियासत बदर की इस्तलाह ऐसे ही मौकों के लिए इस्तेमाल होती थी। जिस पंजाबी हाकिम से राजा जी नाराज़ होते थे, उसे रियासत बदर का हुक्म दे देते थे। मास्टर हरचरण दास के जाने के बाद स्कूल का हेडमास्टर एक रियासती बाशिंदे को बनाया गया, जिसने हाल ही में बीए बीटी किया था। उसका नाम था मोहम्मद रहमत खां। मेरा एक और दोस्त था अब्दुल्ला। उसकी बहन से हेडमास्टर की शादी हुई थी। मैं अब्दुल्ला और अली मोहम्मद दोनों का तगड़म था। दिल ही दिल में अली मोहम्मद की ठाकुर जादों से लगती थी। वो किसी तरह से ये बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि डोगरे ठाकुर उसके मुल्क पर क्यों हुकूमत करते हैं।
उसका एहतजाज खेल के मैदान में इसी तरह से करता था कि हर वक्त अपने आप को उनसे हर खेल में बरतर साबित करे। इस कोशिश में वो कभी कामयाब होता था, कभी नहीं होता था, क्योंकि कुश्ती में ठाकुर रणधीर सिंह उसे हर बार पीट दिया करता था। मगर दौड़ में अली मोहम्मद से कोई जीत नहीं सकता था। लेकिन जिस दिन वो हॉकी का कप्तान चुना गया, उस दिन उसकी खुशी देखने से लायक थी। मैं सौदन हूँ, सौदन, सब ठाकुरों को दिखा दूँगा, हम किसी से कम नहीं हैं। मेरा बाप सूबेदार मेजर है, उसने मैदान जंग में छाती पर गोलियाँ खाई हैं। हम सौदन मुसलमान किसी के गुलाम बन के नहीं रह सकते, हम सबको दिखा देंगे। वो धमकी आमेज पैराए में मुझसे गुफ्तगू करता करता गुस्से से लाल हो जाता, उसके मुँह से झाग बहने लगता। फिर वो दोनों हाथों से अपने सर को पकड़कर प्ले ग्राउंड से बाहर चला जाता और ठंडी कूल के पानी में अपने सर को गोते देने लगता। बहुत जल्द हम लोगों ने उसका नाम अली मोहम्मद झल्ला रख दिया। मैं ठाकुरजादों का भी दोस्त था और अली मोहम्मद का भी, इसलिए अक्सर बच बचाव कराता रहता था। मेरा दूसरा दोस्त अब्दुल्ला बिल्कुल अली मोहम्मद की जिद था। उसे ना लिखने पढ़ने का शौक था, ना खेल कूद का, मगर वो बहुत अच्छा घुड़सवार था और बहुत उम्दा गाता था और तबला बहुत अच्छा बजाता था और बेहद हुस्न परस्त था। खूबसूरत औरतों पर उसकी जान जाती थी। दिन में दो चार घंटे जब तक वो औरतों की खूबसूरती पर फौश अंदाज में बहस न कर ले, उसे चैन नहीं आता था। अब्दुल्ला बातूनी भी बहुत था और इस कदर खुद एतमादी उसमें थी कि वो जब चाहे जिसको चाहे अपना दोस्त बना सकता था। एक दफा मैंने उससे शर्त बदी कि वो पूंछ के बाजार में हर एक दुकानदार से बात करके दिखा देगा। उस दिन हम फौजी परेड ग्राउंड के बगली बाजार से शुरू हुए। सबसे पहले दुकान आतिशबाजी बनाने वाले गुलाम भट्ट की थी। उससे सलाम दुआ करके अब्दुल्ला जो चला है तो रास्ते में हर एक दुकानदार से हँसी मजाक के दो बोल बोलता हुआ दूनी बाजार के उस तरफ पहुँच गया जहाँ शाही किला वाक़ है। पूरा सफर उसने तीन घंटे में तय किया, मुझसे दो रुपए जीत लिए। बड़ों के लिए कोई मुश्किल बात ना होगी, लेकिन स्कूल के लड़के के लिए ऐसा कर दिखाना बहुत बड़ी बात है। अली मोहम्मद तो हैरत में गर्क था, क्योंकि वो तो बगैर लड़ाई के किसी से बात नहीं कर सकता था। फिर एक दिन अली मोहम्मद ठाकुरजादों की मुखालिफत के बावजूद स्कूल की सबसे बड़ी क्रिकेट टीम का कप्तान चुन लिया गया। वो समा देखने के लायक था। अली मोहम्मद झल्ला ने अपने मोटे मोटे चप्पल उतार दिए और अपनी लंबे पाइचों वाली घेरेदार शलवार को टखनों से ऊपर उठाकर वहीं प्ले ग्राउंड में मारे खुशी के नाचने लगा और मुँह से वहशी जानवरों की सी बोलियाँ बोलने लगा। बिल्कुल झल्ला था अपना अली मोहम्मद। उसकी शलवार हवा से भर गई थी और उसके दोनों बाजू खुले थे और वो हवा में चक्रियाँ भरता हुआ नाचता जा रहा था और ठाकुरजादे दांत कटकटाते हुए उसे गुस्से से घूर रहे थे। इस वाकये के सात दिन बाद हेडमास्टर ने ऐलान किया कि इस्लामिया हाई स्कूल की सालगिरह करीब आ रही है।
इस मौके पर हमेशा विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल और इस्लामिया हाई स्कूल में क्रिकेट का सालाना मैच होता था। अली मोहम्मद को हुक्म दे दिया गया कि वह इस मौके के लिए अपनी टीम ठीक से तैयार रखे। अली मोहम्मद कुछ बोला नहीं। सारी रियासत में सिर्फ़ दो हाई स्कूल थे। एक तो विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल, जहाँ हर मज़हब और मिल्लत के लड़के पढ़ते थे। दूसरा इस्लामिया हाई स्कूल, जहाँ सिर्फ़ मुसलमान बच्चे तालीम हासिल करते थे। दोनों स्कूलों में हमेशा तना तनी रहती थी। हर साल इस्लामिया हाई स्कूल अपनी सालगिरह बड़ी गर्म जोशी से मनाता था, जिसमें बिलमूम पंजाब से बड़े जोशीले मुकर्रर तलब किए जाते थे। इस साल की सालगिरह पर मशहूर खतीब और मुकर्रर अताउल्ला शाह बुखारी को दावत दी गई थी। मैंने ज़िंदगी में पहली बार अताउल्ला शाह को जो पूंछ के इस छोटे से स्टेज पर बोलते सुना, उस वक्त उन्होंने क्या कहा वो तो मुझे याद नहीं। शायद मैं उसे समझने की सलाहियत भी नहीं रखता था। लेकिन उस वक्त इस वाक़े के बहुत से साल बाद मैंने लाहौर के मोची दरवाजे के बाहर अताउल्ला शाह की एक और तकरीर सुनी थी। वो आज तक मुझे याद है। मोची दरवाज़ा मुस्लिम लीग का गढ़ था। सारा पंडाल गांधी मुर्दाबाद और जिन्ना जिंदाबाद के नारों से गूंज रहा था। जब अताउल्ला शाह बुखारी स्टेज पर तशरीफ़ लाए, सारा मजमा अताउल्ला शाह बुखारी को एक मशहूर कांग्रेसी रहनुमा, एक अहरारी लीडर और एक आतिश नवा मुकर्रर की हैसियत से जानता था। मगर उन दिनों मुस्लिम लीग का बोलबाला था। कोई आदमी इस मजमे में से अताउल्ला शाह बुखारी की तकरीर सुनने को रजामंद न था। हौले हौले नहायत चालाकी और होशियारी से अताउल्ला शाह बुखारी ने अपनी तकरीर शुरू की और एक घंटे के बाद जब अपनी तकरीर खत्म की तो मुसलमानों का सारा मजमा गांधी जिंदाबाद और जिना मुर्दाबाद के नारे लगा रहा था। उस वक्त अगर बुखारी साहब चाहते तो इसके उलट नारे भी लगवा सकते थे। सबने ऐसे जादू बयान मुकर्रर अपनी ज़िंदगी में कम ही देखे होंगे जो हाजरीन के दिल को मोम की तरह नर्म करके अपनी मुट्ठी में लेकर जिधर चाहे ढाल सकते हैं। सही या गलत, हर बात उनसे उस वक्त मनवा सकते हैं। उस वक्त मुझे मालूम हुआ कि खिताबत भी एक खतरनाक आर्ट है। सालगिरह के दूसरे दिन क्रिकेट मैच शुरू हुआ। रात को अली मोहम्मद परेशान हाल भागा भागा मेरे पास आया। वो बहुत मुस्तरब और बेचैन मालूम होता था। मेरे पूछने पर उसने पहले तो कुछ नहीं बताया। बस बेचैनी से मेरे कमरे में टहलता रहा और बार बार अपनी कनपटी के बालों को पकड़कर खींचता रहा। बात क्या है? तुमने अताउल्ला शाह बुखारी की तकरीर सुनी थी? मैं तो सुनता ही हूँ। हैरत है तुमने भी सुन ली। क्या कहा था उसने? मुझे याद नहीं, बहुत से मजहबी हवाले थे जो मेरी समझ में नहीं आए। उस तकरीर ने मेरे दिल में आग लगा दी है। आग तो हमेशा से तुम्हारे दिल में लगी रहती है। नहीं नहीं नहीं, मैं अपने मुसलमान भाइयों के खिलाफ नहीं लड़ सकता।
ये लड़ाई नहीं है, मैच है। मैं क्रिकेट टीम की कप्तानी से इस्तीफा देता हूँ। ये तुम हिंदुओं की साजिश है। मुझे कप्तान बनाकर तुम मुझे मेरे मुसलमान भाइयों के खिलाफ लड़ाना चाहते हो? ये साजिश नहीं है अली मोहम्मद। पिछले दस साल से क्रिकेट टीम का कप्तान कोई मुसलमान नहीं रहा। वो भी साजिश थी। यानी कप्तान मुसलमान हो तो भी साजिश और ना हो तो भी साजिश। तुमने मेरे हक में वोटिंग करा के मुझे नाहक फंसा दिया। मेरा इस खेल में दिल नहीं है। तो मत खेलो। दूसरे दिन अली मोहम्मद ने सर दर्द का बहाना बनाकर सर पर पट्टी बाँध ली। उसकी जगह ठाकुर भीम सिंह को कप्तान चुन लिया गया और अली मोहम्मद की जगह महेंद्र नाथ को ले लिया गया, जो उन दिनों बहुत फास्ट बॉलिंग करता था। मैच इस्लामिया हाई स्कूल के ग्राउंड में शुरू हुआ। जब तक राजा जी और रियासत के बड़े बड़े हाकिम बैठे रहे, खेल बड़े कायदे और सलीके से होता रहा और किसी तरह की गड़बड़ नहीं हुई। लेकिन जो ही वो लोग उठकर गए हल्की हल्की चपकलिश बाहर आने लगी। एम्पायर के फैसलों पर आनाकानी होने लगी। महेंद्र की फास्ट बाउलिंग से मुखालिफ टीम बहुत घबरा रही थी। जब एम्पायर ने यके बाद दीगरे महेंद्र के तीन बॉल नो बॉल कर दिए तो महेंद्र को गुस्सा आ गया। उसने एम्पायर को गिरबान से पकड़ लिया। इस पर इस्लामिया हाई स्कूल की टीम के विकेट कीपर माजिद ने विकेट उखाड़ ली और महेंद्र पर हमला करने चला। चंद लम्हों में सारी विकेटें उखड़ गईं और सारे खिलाड़ी एक दूसरे से उलझ गए। चंद मिनटों में इस्लामिया हाई स्कूल की ग्राउंड में खिलाड़ी और तमाशाई लड़के दस्तों गरिबा नज़र आने लगे। मगर चूँकि ये प्ले ग्राउंड इस्लामिया हाई स्कूल का था और हमारा स्कूल यहाँ से बहुत दूर था, इसलिए हमारे स्कूल के लड़के कम थे और लड़ाई में इस्लामिया हाई स्कूल का पलड़ा भारी पड़ता मालूम होता था। अली मोहम्मद अपने यारों की टोली में चुपचाप बैठा हुआ कई मिनट तक ये तमाशा देखता रहा। उसके चेहरे के इज़्तिराब से मालूम होता था कि वो भी इस लड़ाई में हिस्सा लेने के लिए बेचैन है। यकायक वो चीख मारकर उठा और अपने साथियों से कहने लगा, देखते क्या हो? अपना स्कूल पिट रहा है। उठो और बढ़ के हल्ला बोल दो, दुश्मनों को मार भगा दो। या अली करके अली मोहम्मद झल्ला, जो अपनी टोली को लेकर उठा तो देखते ही देखते मैदान कारजार के बीच में पहुँच गया और इस्लामिया हाई स्कूल के बड़े बड़े लौंडों के खिलाफ अपने करतब दिखाने लगा। <laughs> ये तस्वीर अक्सर जहन में आती है। एक तरफ़ इस्लामिया हाई स्कूल के लौंडे बढ़ बढ़कर हाथ दे रहे हैं, दूसरी तरफ़ अपने विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल के ठाकुर रणधीर सिंह, मोहन सिंह, भीम सिंह, अब्दुल्ला, कादिर यार, Sardar Singh, Gurbaksh Singh, fast bowler Mahendra Nath, wicket keeper Sher Ali, हमारे स्कूल की लेडी डॉक्टर का लड़का एंथोनी भी दादे शुजात दे रहे हैं। लड़ाई में कभी एक का पलड़ा भारी होता है, कभी दूसरे का। इतने में अली मोहम्मद और उसकी टोली की आमद ने उनका पानसा पलट दिया। थोड़ी देर में इस्लामिया हाई स्कूल के लड़कों के कदम उखड़ने लगे, मगर अभी तक वो जीदारी से लड़ते जा रहे थे कि इतने में पुलिस आ पहुँची और हम सब भाग निकले। भागकर हम लोग सीधे सरकारी अस्पताल पहुँचे। इस्लामिया हाई स्कूल के लड़के भी, अपने स्कूल के जख्मी लौंडे भी।
मेरे वालिद ने मुस्कुराकर हम सब की मरहम पट्टी की और लड़कों से लड़ाई का हाल पूछते रहे। उन्हें गुस्सा इस अमर का था कि जब पुलिस आन पहुँची थी तो दोनों स्कूलों ने अपनी लड़ाई बंद करके पुलिस वालों को क्यों नहीं पीटा? अपने जमाने में हम तो यही करते थे, मेरे वालिद ने बताया। हम सबको मामूली चोटें लगी थी, मगर अली मोहम्मद का तो सर तकरीबन खुल गया था और वो इस वाक़े के बाद दो हफ्ते तक स्कूल नहीं जा सका। इस वाक़े की शाम का जिक्र है, अली मोहम्मद ने अब हॉस्टल छोड़ दिया था और हमारे घर आकर रहने लगा था। मेरे पिताजी ने अली मोहम्मद को छेड़ने की खातिर उससे पूछा, मगर तुम क्यों लड़े अली मोहम्मद? तुम तो कप्तानी के ओहदे से इस्तीफा दे चुके थे। एकदम अली मोहम्मद भड़क कर बोला, तो मेरा स्कूल जो पिट रहा था चाचा, तो क्या मैं उसको पिट जाने देता? वाह डॉक्टर साहब, ये तो मेरे स्कूल के बचाव का सवाल था, उसकी इज्जत का। अली मोहम्मद मुसलमान है मगर अपने स्कूल का गद्दार नहीं है। मेरा स्कूल पिटता और मैं पीठ दिखा देता, ये नहीं हो सकता था चाचा। मैं सौदन हूं, सौदन, सूबेदार जान मोहम्मद खान का बेटा, जिसने छाती पर गोलियां खाई थी। वो अपनी छाती जोर जोर से ठोकने लगा। मेरे पिताजी मुस्कुराकर कहने लगे, तू तो झल्ला है, बिल्कुल झल्ला। कई बार हिंदुस्तान और पाकिस्तान की मौजूदा जंग के बारे में सोचता हूं तो ख्याल आता है कि आज से तकरीबन निस्फ सदी से पहले विक्टोरिया जुबली हाई स्कूल और इस्लामिया हाई स्कूल के दरमियान जो लड़ाई शुरू हुई थी, उसका अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। वो अभी तक चल रही है।
मुअज़्ज़ज़ सामईन, जो रिकॉर्डिंग आपने अभी समाअत फरमाई, इसे National Audio Library for the Blind की जानिब से पेश किया गया है। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। अपनी कीमती तजावीज़ और आरा के इजहार के लिए हमारे कमेंट सेक्शन का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप भी रज़ाकाराना तौर पर हमारे इस मिशन का हिस्सा बनना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ज़रिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। शुक्रिया।